इंडिया में क्रिकेट का क्रेज सबसे ज्यादा होता है और इसी के साथ ipl भी अभी चल रहे हैं। तो मैं लेके आ गया हूं आपके लिए चार cricket shoes. इसको ओपन करेंगे रैंक और आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा लेना चाहिए, क्योंकि ये सारे आते हैं थ्री थाउजेंड रुपीज के अंदर, लेकिन कंफ्यूजन बना रहता है कि यार हम कौन सा परचेस करें। तो वही हमारे टेस्ट के बाद जो रैंकिंग में फोर्थ नंबर पे लाई करता है वो है DSC का JAFFA 22 शूज। तो यहाँ पर डब्बे के ऊपर DSC ब्रांडिंग करके रखी है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको मिल जाएगी इसकी प्राइसिंग इन्फॉर्मेशन, JAFFA 22 का मॉडल, और यहाँ पर मैंने मंगवाया इसको टेन यूके के साइज में। डब्बा खोलने मिल जाते हैं DSC के ये वाले cricket shoes. अभी शूज की क्वालिटी की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर पूरा ही सिंथेटिक मटेरियल देखने को मिलेगा। जो भी आपको व्हाइट पोर्शन दिख रहा है पूरा ही सिंथेटिक है। DSC ने अपनी थोड़ी बहुत लोगोज ब्रांडिंग वगैरह करके रखी है, जैसे कि फ्रंट जो टो वाला पोर्शन है वहां पर DSC का लोगो है और उसी के साथ टंग के ऊपर भी DSC का लोगो अटैच करके रखा है। यहाँ पर टंग की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी और काफी ज्यादा मोटी है। अपना लेसेस वो यहाँ पर बहुत ज्यादा प्रीमियम यूज करके रखी है। और वैसे भी जब हम cricket shoes की बात करते हैं तो वहां पर थोड़े से व्हाइट और जो ऑरेंज कलर के शेड्स होते हैं वो ज्यादा चलते हैं। इस पूरे ही शूज में डिफरेंट पैटर्न यूज करके रखे हैं, जैसे कि टो वाले पोर्शन पे मिलेगा आपको डॉटेड पैटर्न, सेंटर वाले पोर्शन पे एक स्क्वायर वाला पोर्शन देके रखा और पीछे वाले पे आपको JAFFA की ब्रांडिंग वगैरह करके रखी है। यहाँ पर मॉडल नेम JAFFA, इसलिए JAFFA यहाँ पर लिख के रखा है। पीछे की ओर देके रखा है एक स्ट्रैप, यहाँ पर कलर एंड कंफर्ट भी मुझे तगड़ा लगा है। और बेसिकली cricket shoes की बात करते हैं तो सिंथेटिक मटेरियल से ही बनते हैं और थोड़े से हार्ड होते हैं, लेकिन यहाँ पर अंदर की ओर मैशिंग वर्क बहुत ही अच्छा करके रखा है। आउटसोल और अपर सोल के बीच में देकर रखा है मिड सोल, वो बना के रखा है रबर का, काफी सॉफ्ट है और इसके ऊपर थोड़ा सा पैटर्न वर्क करके रखा है। उसके ऊपर आर्क सपोर्ट भी लिख के रखा है, तो यहाँ पर आर्क सपोर्ट वैसे शूज में अच्छा है। इस शूज में मुझे सबसे अच्छी चीज जो लगी वो इसके नेल्स। यहाँ पर आप आउटर देखोगे नेल्स की क्वालिटी बहुत ही अच्छी, पूरी रबर से मेड है, टीपीआर का थोड़ी बहुत लेयरिंग करके रखी है, DSC की ब्रांडिंग देके रखी है। लेकिन cricket shoes में आप पिच पर रनिंग वगैरह करते हो या फिर ग्राउंड में रन करते हो, सबसे मेजर जो चीज आती है वो होते हैं नेल्स। तो यहाँ पर मुझे सबसे ज्यादा अच्छे नेल्स ही लगे हैं। अभी शूज को मेरा फोर्थ नंबर पर रखने का रीजन ये था कि तो ये अठारह सौ रुपए के आते हैं, ऊपर से इसमें कंफर्ट जो है वो इतना अच्छा नहीं है। DSC का अंदर आपको एक मेमोरी फोम देखने को मिलता है, लेकिन कंफर्टेबिलिटी ऑन टॉप नहीं है, ऑन पीक नहीं है जितनी होनी चाहिए। और एक और चीज, ये शूज जो है बहुत ज्यादा हैवी है, ये है अराउंड 418 ग्राम्स और बाकी के जो हम शूज review करने वाले हैं थोड़े से कम वेट में इंप्लाई होते हैं। तो इस शूज को अपन ने रखा है फोर्थ नंबर पे। इसकी Buy Links जो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दी है, इसकी मैंने आपको प्रॉपर्टीज बताई दी है। सबसे अच्छी चीज है इसकी नेल्स, इसके नेल्स बहुत ज्यादा ब्रॉड है सारे शूज में, बस थोड़ा हैवी और कंफर्ट में कम है। बाकी दिखने में और इसी के साथ इसकी प्राइसिंग के हिसाब से शूज अच्छा है, आपको बाय करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में देके रखी है। इस पूरे ही review में सबसे महंगा जो क्रिकेट का शूज है वो यही वाला है, New Balance 4020, और ये वाला लाई करता है थर्ड नंबर पे। सबसे पहले बात करते हैं इसके बॉक्स की, तो New Balance का आपको प्लेन रेड बॉक्स मिलेगा, उसके ऊपर New Balance का लोगो लगा हुआ है। लेफ्ट हैंड साइड पे प्राइसिंग इन्फॉर्मेशन देके रखी है, जैसे कि एट यू के मेंस वुमेन्स दोनों ही है, यूनिसेक्स शूज है। और यहाँ पर इसकी प्राइसिंग देके रखी है सिक्स ट्रिपल नाइन, लेकिन ये मिल जाएगा आपको तीन हजार रुपए के रेट पे फ्लिपकार्ट पर। इस cricket shoes की क्वालिटी के मामले में पूरा ही सिंथेटिक मटेरियल यूज करके रखा है। जो भी आपको अपर पोर्शन व्हाइट कलर में दिखेगा पूरा ही सिंथेटिक है, सॉफ्ट है, New Balance का लोगो वगैरह देके रखा है और इसी के साथ डॉटेड पैटर्न है जो कि आपका एयर सर्कुलेशन बढ़ा देंगे। बेसिकली आप शूज क्रिकेट में बहुत ज्यादा देर के लिए पहनते हो तो अंदर पसीने की जिसको दिक्कत होती है उस चीज में आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। आपको पसीना इसमें इतने शूज में नहीं आएगा। अंदर की ओर प्रॉपर मैशिंग वर्क भी करके रखा है। यहाँ पर मुझे इसकी टंग बहुत ज्यादा अच्छी लगी, New Balance का लोगो अटैच करके रखा है टंग के ऊपर, इसकी क्वालिटी बहुत तगड़ी है और काफी ज्यादा सॉफ्ट है। अपना इस शूज में लेसेस की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी है, लेसेस से प्रॉपर ज्यादा वर्क करके रखा है।
अपना New Balance का एक लोगो आपको लेफ्ट हैंड पे देखने को मिल जाता है, राइट हैंड साइड पे भी सेम लोगो है। पीछे की ओर भी पैटर्न वर्क करके रखा है, फोमिंग वर्क है थोड़ा सा, और उसी के साथ आपको जो हील वाला पोर्शन है वहां पर एक New Balance का लोगो देखने को मिल जाता है। इस शूज की सबसे अच्छी चीज है इसका मिडिल वाला पोर्शन, यहाँ पर जो मिड सोल है वो प्रॉपरली रबर्ड है, प्रॉपरली कुशन्ड है, और उसी के नीचे दे के रखा है आपको टीपीआर का एक आउटसोल, रबर का भी इसको कह सकते हैं। अपना यहाँ पर इसकी नेल्स मुझे बहुत कम लगी है। cricket shoes जो होते हैं वहां पर नेल्स अच्छी होनी चाहिए, यहाँ पर बहुत ज्यादा दे दी है और इतनी ज्यादा ब्रॉड भी नहीं है, तो मुझे वहां पर थोड़ी सी दिक्कत फेस हुई है। लेकिन आप लोगों को ये शूज काफी ज्यादा हेल्प करने वाले हैं। ड्यूरेबिलिटी में तो अच्छे रहेंगे, लेकिन यहाँ पर इसकी फ्लेक्सिबिलिटी इतनी ज्यादा खास नहीं है। अपना New Balance का एक लोगो आपको इसके जो आउटसोल है वहां पर भी देखने को मिल जाता है। अंदर की ओर मैं बात करूं तो आपको दोस्तों मेमोरी फोम देखने को मिलता है। इसकी कंफर्टेबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी बहुत ज्यादा तगड़ी है। New Balance के शूज में कंफर्टनेस आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी। और इस शूज का वेट है अराउंड 316 ग्राम्स, 316 ग्राम के हिसाब से शूज बहुत ही तगड़ा है। लेकिन एक चीज की दिक्कत आपको आएगी, वो है साइज की। <clears throat> यहाँ पर मैंने एट you के मंगवाया था, लेकिन थोड़ा साइज मुझे छोटा लगा है, तो आप लोग अपने यूजुअल साइज से एक साइज बड़ा मंगवाना। बाकी तो इस शूज को अपने थर्ड नंबर पर रख ही दिया है और आपको इसको बाय करना है तो आपको पता है लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब अपन बात कर लेते हैं वो वाले शूज की जिसको हमने रखा है सेकंड नंबर पे, वो है Adidas Crichase 23 स्पोर्ट्स शूज, या फिर आप बोल सकते हैं इसको cricket shoes. यहाँ पर adidas का प्लेन डब्बा आपको देखने को मिलेगा, आप इसके ऊपर लोगो अटैच है और लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पर प्राइसिंग इन्फॉर्मेशन और मॉडल इन्फॉर्मेशन देके रखी है। अब यहाँ पर प्राइसिंग देके रखी है थ्री ट्रिपल नाइन, लेकिन फ्लिपकार्ट पे ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के बाद देखने को मिलता है ये सेवनटीन हंड्रेड, एटीन हंड्रेड रुपीज के रेट पे, और ये बहुत अच्छी डील, बैंग ऑन डील बना देता है, इसलिए हमने इसको रखा है सेकंड नंबर पे। डब्बा खोलने में आपको रिसीव हो जाएंगे adidas के ये वाले क्रिक हैश 23 शूज, दिखने में बहुत ज्यादा अच्छे हैं। मैं इसके लुक्स की बहुत ज्यादा तारीफ करूंगा क्योंकि एक सटल सा जो cricket shoes होना चाहिए यहाँ पर वही चीज यूज होकर रखी है। अब ये पूरा ही शूज आपको व्हाइट कलर का देखने को मिलेगा, उसके ऊपर थोड़े बहुत ब्लू कलर के पैचेस हैं, नेवी ब्लू कलर की लाइंस वगैरह देखने को मिल जाएगी। अपना adidas का एक लोगो आपको फ्रंट टो पे भी देखने को मिल जाता है जो कि थ्री स्ट्रिप लोगो है। यहाँ पर क्वालिटी के मामले में सिंथेटिक मटेरियल यूज करके रखा है और यहाँ पर मुझे जो इसकी फ्लेक्सिबिलिटी वो बहुत ज्यादा तगड़ी लगी है। आपको मैंने दिखाया था New Balance में कितना ज्यादा फ्लेक्स नहीं हो रहा था, लेकिन यहाँ पर देखो आप कितना प्रॉपरली फ्लेक्स हो रहा है। इस शूज का जो मटेरियल है सिंथेटिक है, सिंथेटिक लेदर यूज करके रखा है, क्वालिटी मुझे ऑन टॉप लगी है। अब यहाँ पर बीच की ओर में थोड़ा सा मैश मटेरियल यूज करके रखा है और अंदर की ओर भी आपको प्रॉपर सा मैश देके रखा है, तो आपको ड्यूरेबिलिटी, कंफर्टेबिलिटी दोनों ही अच्छी देखने को मिलेगी। यहाँ पर लेसेस भी बहुत प्रॉपर यूज करके रखी है और उसी के साथ adidas का एक लोगो आपको देखने को मिल जाता है टंग के ऊपर। टंग भी मोटा है और इसी के साथ जो कॉलर एंड कंफर्ट होना चाहिए आपके दिन भर क्रिकेट खेलोगे तो वो चीज़ यहाँ पर बिल्कुल ही प्रॉपर यूज करके रखी है। थोड़ा सा मुझे डिसअपॉइंटमेंट लगा है इसके मेमोरी फोम में, इतना अच्छा इंसोल यूज नहीं करके रखा है। यहाँ पर अगर लगा देते मेमोरी फोम गाइस तो आपको कंफर्ट जो है एक्स्ट्रा पीकनेस पे मिल जाता। अपना बीच में आपको रबर वाला ही पोर्शन देखने को मिलता है और आउटर में और आपको प्रॉपर ब्रॉड ब्रॉड नेल्स देखने को मिलेगी ब्लैक कलर के टीपीआर और रबर के मटेरियल में। उसके ऊपर adidas का एक लोगो भी देके रखा है। जैसे मैंने पहले बात करी थी कि अगर cricket shoes ले रहे हैं तो नेल्स जो है ब्रॉड होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, तो यहाँ पर नेल्स बहुत ही तगड़ी है, दूर दूर है, ब्रॉड है, तो आपके क्रिकेटिंग सेशंस को बहुत ज़्यादा अच्छा बना देगी और आप इसको पहन के यूज भी करोगे। आगे की ओर टो आर्मर्स वगैरह भी दे के रखे हैं तो आपको कंफर्ट के साथ ड्यूरेबिलिटी और उसी के साथ आपको सेफ्टी भी देखने को मिल जाती है। इस शूज का वेट मैंने बताया नहीं आपको, सिर्फ 312 Grams. Basically cricket shoes या फिर रनिंग शूज लेते हैं तो 300 ग्राम ही होना चाहिए और वहां पर ये प्रॉपरली फॉलोड है। अब यहाँ पर एक adidas का लोगो भी आपको हील वाले पोर्शन पे देखने को मिल जाता है और इसी कारण क्रिकेट 23 को हमने रखा है सेकंड नंबर पे, क्योंकि ये बहुत ही तगड़ा शूज है जिस प्राइस पे आपको देखने को मिलता है और ये DSC से काफी ज्यादा बेटर है। तो सत्रह सौ रुपए में आप लोग ये बाय कर लेना दोस्तों, मेरी तरफ से बैंक ऑन डील रहेगी। तो फाइनली अपना ये है पहला नंबर का शूज जो कि ये रेस जीतता है, जो कि एक विनिंग cricket shoes है। अब ये जो आता है puma की तरफ से और इसका मॉडल नंबर है puma पावर cricket shoes. तीन से चार कलर ऑप्शन में देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर मैंने मंगवाया इसका व्हाइट कलर। रेड कलर का puma का बॉक्स देखने को मिलेगा। लेफ्ट हैंड साइड पे इसकी प्राइसिंग इन्फॉर्मेशन देके रखी है और प्राइस यहाँ पर पांच हजार रुपए। लेकिन दोस्तों जिस रेट पे ये मिलता है फ्लिपकार्ट पे या अमेजॉन या फिर मिंत्रा पे, वो है सिर्फ दो हजार रुपए। और दो हजार रुपए में इसने मुझे याद दिलाई रेड बुल की विच गिव्स यू विंग. यार बहुत ही अच्छा शूज है। डब्बा ओपन करने पे आपको दिख जाते हैं ब्यूटीफुल से puma के शूज। बेसिकली मैं एक चीज बोलूंगा कि आप जिसको भी दिखाओगे, अभी जो भी शूज देखेगा वो यही पूछेगा कि यार ये कौन सा शूज है, ये क्या मैं रख लूं।
माफ करना, मैं गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
ज़्यादा तारीफ तो करता नहीं, बता देता हूँ इसकी चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पर पूरे ही शूज़ में सिंथेटिक मटेरियल यूज करके रखा है। आपको puma का एक लोगो फ्रंट वाले एंड पे देखने को मिलता है। बेसिकली cricket shoes में जो है टो के वहां पर लोगोस लगे ही रहते हैं। puma का एक लोगो है, लेफ्ट हैंड साइड पे थोड़ी कलाकारी करके रखी डिजाइनिंग्स है, ब्लू ग्रीन और अलग अलग शेड्स यूज करके रखे हैं। अब ना यहाँ पर डॉटेड पैटर्न भी यूज करके रखें ताकि आपको पसीने की दिक्कत ना आए। और पीछे की ओर जो हील पोर्शन की बात करते हैं वहां पर भी एक puma का लोगो है और मैश मटेरियल यूज करके रखा है। कॉलर लाइन कंफर्ट के हिसाब से बहुत ही तगड़ा शूज है। और एक और चीज होती है कि टंग के वहां पर भी आपको कंफर्ट अच्छा मिलना चाहिए, जूते चुभना नहीं चाहिए, तो वो चीज यहाँ पर खासकर ध्यान रख के रखी है। puma का एक स्ट्रैप भी आपको देखने को मिल जाता है और उसके साथ लेसेस की क्वालिटी मुझे बहुत ही प्रीमियम लगी है। और एक cricket shoes में जो होनी चाहिए वो सारी ही चीजें शूज में। अब जैसा कि मैंने बताया था कि बाकी सारे शूज में इतना अच्छा कंफर्ट नहीं निकल के आता, लेकिन दोस्तों सत्रह सौ रुपए के में यहाँ पर आपको मिल जाता है puma का सॉफ्ट फोम राइड वाला इनसोल, जो कि एक मेमोरी फोम ही होता है और उसकी बहुत ही मोटा है, बहुत ही तगड़ा कंफर्ट आपको दे देता है। तो आप लोग यार चार से पांच घंटे एटलीस्ट क्रिकेट खेलोगे, रोज खेलोगे, तो आपको कंफर्ट से यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और उसके साथ जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है यार कि आप प्रॉपर रन कर पा रहे हो, प्रॉपर फील्ड कर पा रहे हो, देखो कितना प्रॉपरली फ्लेक्स हो रहा है और दिखने में भी बहुत ही तगड़ा है। अरे एक और चीज यार जो बताना भूल गया मैं कि नीचे की ओर आपको जो टीपीआर लेयरिंग मिलेगी, रबर लेयरिंग मिलेगी, और यहाँ पर जो नेल्स यूज करके रखी है दोस्तों वो बहुत ही मुझे अट्रैक्ट करी है। एक प्रॉपरली सी नुकीली सी नेल्स हैं, अलग अलग जगह पे देके रखी है ताकि आपका प्रॉपरली सब मेंटेन रहे, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी रहे, आपकी ग्रिपिंग अच्छी रहे। तो यार इसने तो कमाल कर दिया इस शूज ने, और इसीलिए हमने इसको फर्स्ट नंबर पर रखा है। इस शूज का वेट भी सिर्फ और सिर्फ तीन सौ दो ग्राम है, जो कि बहुत ज्यादा लाइट वेट है, बावजूद इसके कि यहाँ पर सिंथेटिक मटेरियल यूज करके रखा है। नीचे की ओर आपको प्रॉपर नील्स देके रखी है, अंदर की ओर आपको प्रॉपर कंफर्ट के लिए मेमोरी फोम देके रखा है। तो दोस्तों ये वाला शूज है सिर्फ सत्रह सौ रुपए का, फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है और आप लोग फटाफट से बाय कर लेना। और आप लोग अगर क्रिकेट खेलते हो तो मुझे एक और चीज बताना कि ipl में आपकी फेवरेट टीम करंटली कौन सी है और आपको कौन सा इन सब में से शूज पसंद आया है, और या फिर आपके पास हो तो कमेंट सेक्शन में बताओ ताकि और भी लोगों को हेल्प हो कि यार जो शूज कैसे हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। याद रखना फर्स्ट नंबर पे ये है हमारा puma का पावर रनिंग शूज।